यूपी में चुनावी सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने पूरी ताकत झोंक दी है। बीजेपी भी आज यूपी के छह जिलों में जन विश्वास यात्रा निकालने जा रही है। बिजनौर, मथुरा, झांसी, गाजीपुर, अंबेडकर नगर।
नमस्कार, मैं हूँ यतेंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं News18 India. उत्तर प्रदेश के चुनाव की बात करें तो उत्तर प्रदेश में चुनावी सरगर्मियाँ काफी तेज हो गई हैं और इसके लिए सभी राजनीतिक दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। वहीं बीजेपी ने भी आज उत्तर प्रदेश में आज छह जगहों से अपनी जन विश्वास यात्रा शुरू करने जा रही है। जन विश्वास यात्रा की आज शुभारंभ बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा अंबेडकर नगर से करेंगे, क्योंकि बीजेपी की प्लानिंग है जो उन्होंने जनहित के काम किए हैं, जो गरीब कल्याणकारी योजनाओं को धरती पर उतारने का काम किया और खासकर उत्तर प्रदेश में, तो उसमें उनको विश्वास मिले जनता का। इसको लेकर छह जगहों से जन विश्वास यात्रा शुरू की जाएगी। अंबेडकर नगर से बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा यात्रा की शुरुआत करेंगे और उसी दौरान उत्तर प्रदेश के पाँच जगहों से भी, यानी कि जो पाँच अलग-अलग एरिए हैं, वहां से भी यात्रा की शुरुआत होगी। मथुरा का माहौल मैं आपको दिखा दूं। मथुरा में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यात्रा की शुरुआत करेंगे रामलीला मैदान से। उससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जन्मभूमि जाएंगे, जहां पर वो भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि में दर्शन करेंगे। इसके साथ ही जो बाकी की यात्रा है, बलिया, बलिया से यात्रा की शुरुआत होगी। गाजीपुर से केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी रहेंगी। बिजनौर से यात्रा का शुभारंभ नितिन गडकरी करेंगे और वहीं झांसी से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह यात्रा की शुरुआत करेंगे। यानी कि छह यात्राएं आज प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में बीजेपी शुरू करेगी और छह यात्रा जो नाम दिया है जन विश्वास यात्रा, सभी 403 विधानसभाओं को ये यात्राएं कवर करेंगी, जो आज से शुरू होकर 1 और 2 जनवरी को जिनका समापन होगा। हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री श्रीकांत शर्मा जी। श्रीकांत जी, जन विश्वास यात्रा आप आज से निकाल रहे हैं, पूरे उत्तर प्रदेश में छह जगह से निकलेगी, मथुरा से भी निकलेगी, तो क्या कोई संदेह है कि जन विश्वास यात्रा के लोगों का विश्वास कम है, यात्रा निकालनी पड़ रही है?
लेकिन लोगों का विश्वास पहले दिन से हमारे ऊपर बहुत है और उस विश्वास के दम पर ही हम लोग लगातार 2014 से जो विश्वास की हमारी यात्रा है और जो जनता का भरोसा हमारी लीडरशिप पर है, वो भरोसा हर दिन बढ़ता है। क्योंकि हमारे नेता आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी, जो हमें विरासत में जो समस्याएँ मिली हैं इस देश को आज़ादी से लेकर और 2014 तक, क्रमबद्ध तरीके से उन सभी समस्याओं का निस्तारण कर रहे हैं। हमारी भाजपा सरकार ने देश में कोई समस्या दी नहीं है, बल्कि जो समस्या हमको विरासत में मिली है उन समस्याओं का हम लोग समाधान कर रहे हैं। इसलिए जनता के बीच में हमारी पार्टी का, हमारे नेता का लगातार भरोसा बढ़ रहा है और उसका परिणाम है कि वोट में वो परिवर्तित भी हो रहा है। 2014 में जनता ने आशीर्वाद दिया, फिर हमारी 17 में जनता ने आशीर्वाद दिया, प्रचंड बहुमत से भाजपा की सरकार उत्तर प्रदेश में बनी। उसके बाद 2019 में जनता ने आशीर्वाद दिया। आज़ाद भारत में पहली बार ऐसा हुआ कि कोई गैर कांग्रेसी सरकार दोबारा से चुनकर आई आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में। तो ये बड़ा बदलाव है देश में।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मथुरा करीब एक बजे पहुंचेंगे। मथुरा के रामलीला मैदान में जो जन विश्वास यात्रा है उसका शुभारंभ करेंगे। हालाँकि उससे पहले वो जन्मभूमि पहुंचेंगे जहां पर भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि है, उसका उसके दर्शन करेंगे और उसके बाद रामलीला मैदान, ये रामलीला मैदान की तैयारियां मैं आपको दिखा दूं, तैयारियां पूरी कर ली गई हैं जन विश्वास यात्रा की। इस जन विश्वास यात्रा के माध्यम से जो बीजेपी के नेता हैं, जो मंत्री हैं, वो जो योगी सरकार की जो कल्याणकारी नीतियां हैं, जो मोदी सरकार की जो जनहित की नीतियां हैं, जो काम इस दौरान इन्होंने पाँच साल के दौरान किए हैं, वो उनको जनता तक पहुंचाने का काम करेंगे। आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इस यात्रा का शुभारंभ करेंगे। पूरे दिन भर ये यात्रा मथुरा के अलग अलग इलाकों में जाएगी। फिर कल जो इसका प्रोग्राम है, कल अलीगढ़ पहुंचेगी जहां पर उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा रहेंगे। फिर हाथरस ये यात्रा पहुंचेगी जहां पर ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा रहेंगे। यानी कि जो भी छह जन विश्वास यात्राएं जो शुरू आज से होंगी, हर दिन एक बड़ा नेता यात्राओं में जुड़ेगा और यात्राओं के माध्यम से सरकार की नीतियों को उन तक पहुंचाने का काम करेगा। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा आज अंबेडकर नगर से जन विश्वास यात्रा की शुरुआत करेंगे और उसी दौरान अलग अलग जगहों से, यानी कि कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश से छह जगहों से जन विश्वास यात्राएं शुरू की जाएंगी, जो उत्तर प्रदेश के सभी 403 विधानसभाओं में पहुंचेंगी। क्योंकि बीजेपी की रणनीति है कि जो केंद्र सरकार यानी कि मोदी सरकार और जो राज्य सरकार यानी कि योगी सरकार के जो जनहित के, जो गरीब कल्याण के हित में जो काम सरकार के द्वारा किए गए हैं, जो डबल इंजन की सरकार है उसके द्वारा जो किए गए हैं, उनकी नीतियों को, उनके कामों को जनता तक पहुंचा जाए, पहुंचाया जाए और जन विश्वास यात्रा उन आ, कामों को पहुंचाने का माध्यम बनेगी। और इस दौरान बीजेपी के सभी बड़े नेता, केंद्र के मंत्री, उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री जनता तक पहुंचेंगे सीधे इन यात्राओं के माध्यम से।
आज से भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में जन विश्वास यात्रा की शुरुआत कर रही है। जेपी नड्डा अंबेडकर नगर से जन विश्वास यात्रा की शुरुआत करेंगे तो वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मथुरा में रहेंगे। इसके अलावा स्मृति ईरानी गाजीपुर में रहेंगी और नितिन गडकरी भी मौजूद रहेंगे। झांसी में राजनाथ सिंह होंगे। कुल छह बीजेपी के बड़े नेता जो है आज जन विश्वास यात्रा की शुरुआत करेंगे, जो कि पूरे उत्तर प्रदेश में यह जन विश्वास यात्रा जाएगा और लोगों से संवाद करेगा। इस वक्त मैं मौजूद हूं अंबेडकर नगर के अकबरपुर के हवाई पट्टी में। मैं आपको सीधी तस्वीरें दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए पूरी तैयारी कर ली गई है। दोपहर 12 बजे के बाद यहाँ पर बताया जा रहा है कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा यहाँ पर पहुंचेंगे और इस वक्त आप स्टेज पर देख रहे हैं कि सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किया जा रहा है। जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जो जवान हैं वो सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम यहाँ पर कर रहे हैं। यहाँ तस्वीरों में आप देख सकते हैं और मंच पर जो पीछे जो होर्डिंग है उस पर लिखा हुआ है जन विश्वास यात्रा। जन विश्वास यात्रा के जरिए बीजेपी के नेता लोगों से संवाद करेंगे, यानी जो बीते सालों में, साढ़े चार सालों में जो योगी सरकार ने जो काम किया है उसे लोगों के पास लेकर जाएंगे, उनसे बताएंगे।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में ताल ठोक रहे एमआईएम नेता असदुद्दीन ओवैसी ने विपक्षी दलों पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने एसपी, बीएसपी और कांग्रेस पर मुसलमानों के वोट से जीतने और उनके लिए कोई काम नहीं करने का आरोप लगा दिया। साथ ही एमआईएम के मुसलमानों के साथ खड़े रहने और उनके लिए काम करने का दावा भी किया।
आपने कहा कि हर कम्युनिटी का एक नेता है, छोटी छोटी पार्टीज से अलायंस किए जा रहे हैं, लेकिन मुस्लिम्स की अपनी कोई लीडरशिप नहीं है। तो क्या आप ये कह रहे हैं कि मुस्लिम की लीडरशिप हो?
ये बात बिल्कुल सच है कि हर समाज का एक पॉलिटिकल उनकी आइडेंटिटी है, उनकी शनाख्त है, उनका एक लीडर है, उनके मसाइल, उनके प्रॉब्लम्स हल किए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में उन्नीस फीसद मुसलमानों का ना कोई कोई नेता है, ना उनकी कोई लीडरशिप को बनने दिया गया, ना उनको उनका हिस्सा मिला है। तो ये पूरी लड़ाई एमआईएम की हिस्सेदारी की लड़ाई है।
आपने कहा कि पीएम मोदी जाते हैं, बनारस जाते हैं, ज्ञानवापी मस्जिद को खूबसूरत बनाया जाए, दिल्ली की मस्जिद को खूबसूरत बनाया जाए।
क्यों नहीं? गलत बात क्या है? गलत बात क्या है उसमें? बिल्कुल होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए? जब आप ही का नारा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, तो क्यों नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। क्या अजमेर की दरगाह पूरी दुनिया में मशहूर नहीं है? क्या निज़ामुद्दीन औलिया का आस्थाना दुनिया में मशहूर नहीं है? क्या दिल्ली की जामा मस्जिद को देखने के लिए दुनिया दुनिया के लोग नहीं आते?
क्या ज्ञानवापी की मस्जिद हमारे भारत की तारीख का हिस्सा नहीं है? ये हमारे कॉम्पोजिट कल्चर की एक निशानी है, ये सब चीज़ें। तो आपको करना चाहिए सरकार को, क्यों नहीं करेंगे, करना चाहिए।
तो क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश का जो चुनाव होने वाला है, क्या वो ध्रुवीकरण के मुद्दे पर चुनाव लड़ा जाएगा जिस तरह से अब चीज़ें हो रही हैं?
अब तक तो वैसे ही नज़र आ रहा है जो भाषण दिए जा रहे हैं सबके तरफ से। कोई जिना की बात करता है, कोई टोपी की बात करता है, तो कोई लुंगी की बात करता है, तो कोई ठोक दो की बात करता है, तो कोई भाई अब्बा जी की बात करता है। तो यही तो बातें इन सबसे कौन कर रहा है? हम तो नहीं कर रहे हैं। हम तो खुला कह रहे हैं कि हम भारत की जमहूरियत में पार्टिसिपेटिव फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी में मुसलमानों को उनका हिस्सा मिलना चाहिए, जब जमहूरियत मजबूत होगी।
बीजेपी जो सरकार बनाती है वो मुसलमानों के वोट से नहीं, हिंदुओं के वोट से सरकार। आपने बहुत इसको खुलकर इस बात को कहा।
नहीं नहीं, मैं मैं नहीं कह रहा हूँ। आपको सी एस डी एस का डेटा देखना चाहिए। भारत में एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने डेटा में कहा है कि 19 में पचहत्तर फीसद मुसलमानों ने बसपा को और सपा को वोट दिया, तभी उनके पंद्रह जीत पाए, और बीजेपी को पचहत्तर फीसद हिंदू भाइयों ने वोट दिया, तो वो बाकी पूरे यूपी के लोकसभा की सीट जीत गए।
क्या आपको लगता है कि आजम खान की जो बात है उनकी पैरवी समाजवादी पार्टी ने अच्छे से नहीं की?
देखिए, आजम खान साहब की बात, आप हमारी स्पीच को, आप एक एक लफ्ज़ को आप माशाअल्लाह से देख रहे हैं। अखिलेश ने कब कहा आजम खान का नाम बताइए, कौन से भाषण में कहा, उनके कौन से लीडर ने कहा, पूछ लीजिए। पोस्टर पे तो लगा देते हैं फोटो, पर कहाँ कहा उन्होंने? सपा ने कहा। हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई।
वहीं ओवैसी के बयान पे बीजेपी नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने भी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने दावा किया कि बीजेपी सरकार ने न सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि सभी के लिए विकास के कई काम किए हैं।
हमारे साथ बीजेपी के वरिष्ठ नेता और अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी साहब हैं। सर, अब हम देख रहे हैं कि जिस तरह से चुनाव आगे बढ़ रहा है, धर्म को लेकर वोट मांगे जा रहे हैं और धर्म को लेकर राजनीति हो रही है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने इन इस secular so called secular syndicate के धर्मनिरपेक्षता के राजनीतिक छल को समावेशी विकास के राष्ट्रवादी बल से ध्वस्त किया है।
सर, ओवैसी ने अपने चुनावी रैली में ये कहा कि मुसलमान कब करवट लेगा, कब जागेगा। क्या इस तरह से चुनाव प्रचार होना, क्या आप इसको किस नजर से देखते हैं?
करवट ले चुका है और ऐसे मनोरंजन मानुषों को उनकी जगह पहुंचाने के लिए करवट ले चुका है।
ये भी कहा जा रहा है कि जो मुस्लिम नेता बाकी पार्टियों में हैं बीजेपी समेत, वो मुसलमानों के हक के लिए काम नहीं कर रहे हैं।
ऐसा है, अब मुसलमानों के हक के लिए, हम देश के हक के लिए काम कर रहे हैं और मुसलमान जो है वो इस देश का बाशिंदा है, इस देश का नागरिक है, देश की तरक्की के साथ उसकी तरक्की जुड़ी हुई है। ये जो आप पूरे के पूरी तरह से कम्युनल टिफिन में सेकुलर टमाटर डाल करके और अपनी सियासत करते हैं, वो सब खत्म हो चुकी है, वो दुकानें बंद हो चुकी।
एमआईएम नेता असदुद्दीन ओवैसी के बयान पर समाजवादी पार्टी नेता फखरुल हसन चांद ने पलटवार किया। उन्होंने दावा किया कि एनआरसी आंदोलन के वक्त समाजवादी पार्टी ने लोगों की मदद की, साथ ही उस दौरान ओवैसी के किसी की मदद नहीं करने का दावा भी किया।
देखिए, ओवैसी जी के सर्टिफिकेट की देश के मुसलमानों को जरूरत नहीं है। ओवैसी जी बताए कि जब सी एनआरसी का प्रदर्शन चल रहा था, हजारों हिंदू मुसलमान नौजवानों पर मुकदमे हुए तो वो कहाँ थे? वो बताए कि जो लोग नौजवान मारे गए उनके परिवार से क्यों नहीं मिलने गए, उनकी आर्थिक मदद क्यों नहीं की, उनकी कानूनी मदद क्यों नहीं की। समाजवादी पार्टी उन नौजवानों के साथ सबकी कानूनी मदद की, उनकी आर्थिक मदद की, उनके परिवार से मिलने का काम किया। तो उत्तर प्रदेश का मुसलमान समाजवादी पार्टी के साथ है, वो आपके बहकावे में आने वाला नहीं है।
बीजेपी नेता श्रीकांत शर्मा ने भी ओवैसी के बयान पर पलटवार किया। उन्होंने ओवैसी पर हर चीज को राजनीति से जोड़ने का आरोप लगाते हुए बीजेपी सरकार में हर वर्ग के लिए काम होने का दावा किया।
असदुद्दीन ओवैसी भी अब इस बार यूपी में मैदान में हैं। उन्होंने कहा है कि मुसलमानों का एक नेता होना चाहिए, कांग्रेस में, बीजेपी में या दूसरी पार्टियों में जो मुसलमान नेता वो मुसलमानों के लिए नहीं बोलते, तो एक नेता वो बनने की कोशिश कर रहे हैं मुसलमान।
देखिए, आज इसमें देश के एक नेता के रूप में आदरणीय मोदी जी हैं और सब पूरे देश के नेता हैं, हर वर्ग की चिंता करते हैं, हर जाति जितने भी लोग हैं सबकी चिंता करते हैं। अब ये लोग भाषण देने वाले लोग हैं, इन्होंने कभी चिंता की जो गरीब आदमी है? जब गरीबी आती है तो वो गरीब के घर में ये नहीं देखती कि हिंदू है मुसलमान है या किसी एक जाति वर्ग विशेष का व्यक्ति है। आप गांव में जाइए, आप पहचान नहीं पाएंगे कि कौन, ये कौन सी जाति का घर है, कौन सा मोहल्ला है, सब एक ही जैसे रहते हैं। तो गरीबी से लड़ाई पहले केवल भाषणों में होती थी, अब जमीन पर हम लोग गरीबी को समाप्त करने का संकल्प हमारे आदरणीय मोदी जी ने लिया है। एक गरीब को एक बास्केट में हमने बहुत सारी चीजें दी हैं। उसके घर को हमने अंधेरे से मुक्त किया है, बिजली उसके घर में पहुंचाई है, गैस का चूल्हा हमने पहुंचाया है, बहन बेटियों के लिए शौचालय हमने दिया है, आयुष्मान भारत का कार्ड उसको दिया है जिससे वो स्वस्थ रह सके, स्वच्छ जल उसके घर में पहुंचाने का काम करे, पक्की छत देने का हम लोगों ने काम किया।
लेकिन आपने ऐसा नेता नहीं दिया, उनका कहना है कि जो मुसलमानों के हित की बात करे।
ये सब जाति और मजहब की राजनीति अब आने वाले समय में इनकी दुकान बंद होने वाली है। ये अपने वजूद की लड़ाई लड़ते हैं, इनको देश से मुसलमानों से कोई सरोकार नहीं है। ये अपनी नेतागिरी सब चमकाने के लिए इस तरह के बयानबाजी करते हैं।
उधर कांग्रेस ने भी ओवैसी के बयान पे पलटवार करने में देरी नहीं की और एआईएमआईएम को बीजेपी की बी पार्टी बता दिया।
भारतीय जनता पार्टी ओवैसी साहब के इंटरनल सपोर्ट की वजह से आ रही है और मैं इस बात को साबित भी कर सकता हूं कि वो उन, उनके उनकी बी टीम है, भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है ओवैसी साहब। ओवैसी साहब को उत्तर प्रदेश के मुसलमानों की याद सिर्फ चुनाव के टाइम ही क्यों आती है? 2017 में चुनाव लड़के गए, उसके बाद से अभी तक के लापता थे, अब आखिरी टाइम पे दो महीने से लगातार आ रहे हैं। ये मुसलमानों को सिर्फ बरगला रहे हैं, जब उत्तर प्रदेश का मुसलमान इनके बहकावे में आने वाला नहीं है।
उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने यमुना को साफ और निर्मल बनाने का काम और तेज कर दिया है। नमामि गंगे योजना के तहत मथुरा वृंदावन में यमुना में गिरने वाले करीब 35 नालों में 31 नालों को बंद कर दिया गया है। सरकार का दावा है कि मथुरा वृंदावन में यमुना गंदी ना हो, इसके लिए बड़े स्तर पर काम किया जा रहा है। शहर का पानी यमुना में ना गिरे, इसके लिए करीब 450 करोड़ की लागत से सीवर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया गया है। यमुना के घाटों पर कूड़ेदानों की अलग से व्यवस्था की गई है। शहर में रहने वाले साधु संतों का कहना है कि राज्य सरकार यमुना की सफाई में जुटी है, लेकिन अधिकारियों की लापरवाही की वजह से यमुना साफ नहीं हो पा रही है।
ये जहाँ तक बात है जमुना जी की, जमुना जी की दशा तो दिन प्रतिदिन बिगड़ती ही जा रही है। पिछले कुंभ में बहुत प्रयास किया और जल भी खूब बढ़ा, लेकिन वर्तमान की स्थिति में जल में इतना भारी अभाव हुआ है, भारी कम जल है। और आशा समस्त ब्रजवासियों को और सनातन धर्मियों को है कि अगर ये सरकार अगर यमुना जी को सही नहीं कर पाई तो फिर तो लगता है हम लोगों को आशा तोड़नी पड़ेगी।
यमुना शुद्धिकरण पर सरकार पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। 460 करोड़ से यमुना शुद्धिकरण पर हम लोग काम कर रहे हैं। मसानी पर हमारा जो प्लांट है वो 31 अक्टूबर 2021 से चालू हो चुका है। 35 नाले हैं, 35 में से 31 नाले पूरी तरह से बंद हो चुके हैं। शेष जो नाले हैं उनको बहुत जल्दी बंद कर दिया जाएगा। तो यमुना का शुद्धिकरण सरकार की प्राथमिकता में है।
योगी सरकार की महत्वाकांक्षी योजना नमामि गंगे का असर देखने को मिल रहा है कि उसके कार्यों में तेजी साफ तौर पर दिखाई दे रही है। ये वृंदावन का नाला है, जो वृंदावन का जो नाला है जिसका पानी यमुना में गिरता है, जो यमुना को प्रदूषित करता है, अब इसको बंद कर दिया गया है। और ऐसे करीब 20 से 25 नाले हैं मथुरा वृंदावन में जो अभी तक चिन्हित करके बंद किए जा चुके हैं। इनका पानी पहले यमुना में गिरता था, जो काफ़ी प्रदूषण फैलाता था यमुना के पानी में, और काफ़ी समय से आंदोलन चल रहा था कि ऐसे नालों को बंद किया जाए और जो एसटीपी है उसके, उसका नवीनीकरण करके उसका उच्च उच्च स्तरीकृत करके उनमें, उन कामों में तेजी लानी चाहिए। और वो असर अब काफ़ी हद तक देखने को मिल रहा है, क्योंकि मथुरा विधानसभा चुनावों में एक बड़ा मुद्दा यमुना की सफाई का जरूर बनेगा।
चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं। यूपी के मेरठ का सोतीगंज बाजार पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस बाजार में मौजूद दुकानों पर चोरी की गाड़ियाँ काटने और उन्हें बेचने के आरोप हैं, जिसे देखते हुए योगी आदित्यनाथ की सरकार ने पूरे बाजार पर ताला लगवा दिया। मार्केट एसोसिएशन का दावा है कि प्रशासन ने करीब 500 दुकानों को बंद कर दिया है, जिसका असर 5000 परिवारों पर पड़ रहा है। वहाँ काम करने वाले लोगों ने सरकार से दुकानें खोलने की मांग की है। वहीं बाजार बंद करने पर अब सियासत शुरू हो गई है। इस मुद्दे पर बीजेपी और समाजवादी पार्टी आमने सामने आ गए हैं। बीजेपी ने इस मुद्दे के बहाने अखिलेश यादव पर निशाना साधा है, तो वहीं समाजवादी पार्टी ने बीजेपी पर लोगों को आतंकित करने और चुनाव के वक्त धर्म की राजनीति करने का आरोप लगाया।
नहीं, देखिए, दो कारण साफ समझ में आते हैं, क्योंकि हमने अखिलेश जी की सरकार भी देखी है, उससे पहले समाजवादी पार्टी की सरकार भी देखी है। एक तो उनका अपराधियों के साथ स्वाभाविक गठबंधन है। दूसरा क्या होता है कि यदि किसी अपराध के अंदर खासतौर से अल्पसंख्यक वर्ग है तो वो कार्रवाई करने से बचते हैं, नहीं करते हैं। और दुर्भाग्य ऐसा है कि ये जो मेरठ का जो अवैध काम था वाहनों के, चोरी के वाहनों के कटने का, इसमें अल्पसंख्यक वर्ग के भी थे और अपराधी तो थे ही थे, तो इसलिए उन्होंने कार्रवाई नहीं की।
रोज़ रोज़ नए नए जुमले घड़ने का काम जब से ये आए हैं 2014 से लेकर अब तक, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे वो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट हो, इसके अलावा ये कोई काम नहीं कर रहे। अब चुनाव सर पर हैं तो ये सारे ऐसे काम करेंगे जिससे हिंदुस्तान पाकिस्तान, हिंदुस्तान अफगानिस्तान, तालिबान और हिंदू और मुसलमान, क्योंकि जब काम करने का लिए कुछ नहीं है, बताने के लिए कुछ नहीं है, विकास का कोई एजेंडा नहीं है, विकास का कोई काम नहीं है, तो इन्हीं बातों को लेके ये राजनीति करेंगे।
आप ये बताइए, सबसे पहले दुकानें बंद कर दी गई हैं, करीब एक हफ्ता होने को है, क्या कहना चाहेंगे? क्या आपको लगता है कि ये राजनीति की वजह से आपकी दुकानें बंद की गई हैं और क्या ये आरोप लग रहे हैं कि यहाँ पर चोरी के वाहन काटे जाते हैं?
ये तो अरे मेरठ तो हमारा बदनाम कर दिया गया सोतीगंज को, और ज्यादा से ज्यादा बदनाम कर दिया गया। इसे इस तरीके मोड़ पे ले आया, हाबू लाइन पे सब जगह और ये सदर में सारे घी के कनस्तर, घी के कनस्तर, जो मेवा के ट्रक आते हैं उन्हें लूट जाते हैं, उनका कोई नाम नहीं आता। और इसमें सुनार हैं, सारे चीज हैं, सुनार माल खा जाते हैं और होता है बदनाम सोतीगंज।
क्यों ऐसा हुआ है और प्रशासन क्या कह रहा है? आपको क्या लगता है कि क्यों आपके साथ?
हमने प्रशासन के आदेश का पालन किया, अब प्रशासन गोलमोल जवाब दे रहा है। प्रशासन ने जब तो ये कहा था कि आप जीएसटी का बिल दिखा दो और इसके पेपर दिखा दो, इसका ब्यौरा दे दो। ब्यौरा दे चुके हैं, लगभग ब्यौरा दे हुए चार दिन हो गए, लेकिन अब जो आज हम मिल के आए हैं, आज हमें आश्वासन दिया लगभग पैंतीस दुकानें तुम्हारी खोल दी जाएंगी।
और अब बात करते हैं पंजाब की सियासत की। पंजाब की सत्ता पर काबिज कांग्रेस पर जल्द से जल्द अपने उम्मीदवारों की सूची जारी करने का दबाव है। ऐसा इसलिए क्योंकि आम आदमी पार्टी ने करीब 40 सीटों पर और अकाली दल और बीएसपी ने राज्य की ज्यादातर सीटों पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। दूसरी तरफ बीजेपी और कैप्टन की नई पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस भी चुनावी मैदान में है, जिसकी वजह से कांग्रेस पर दबाव बढ़ता जा रहा है। हालाँकि दूसरी पार्टियों की तरह कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी और प्रदेश अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू लगातार सरकारी और चुनावी सभाओं को संबोधित कर रहे हैं। कांग्रेस का कहना है कि जल्द ही पार्टी अपने उम्मीदवारों का ऐलान करेगी।
पंजाब में कब लिस्ट आएगी? क्योंकि जो लोग
जल्दी जल्दी आएगी, कोई बात नहीं, घबराने की कोई बात नहीं, हम वी आर रेडी. हमारी स्क्रीनिंग कमेटी की मीटिंग चल रही हैं और जल्दी से जल्दी ये घोषणाएं हो जाएगी।
तो एक तरह से जब आपकी विपक्षी पार्टियों के लोग जब उम्मीदवारों की घोषणा कर देते हैं, आप भी एक सीट से हैं, तो नहीं लगता कि थोड़ा प्रेशर होता है कि जल्दी से पार्टी आप लोग भी कर?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, हम आराम से खेलते हैं, हमें खेलना आता है <laughs> खिलाड़ी है ना, तो इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है।
उत्तर प्रदेश के मथुरा वृंदावन शहर को स्मार्ट सिटी बनाने का काम शुरू कर दिया गया है। मथुरा वृंदावन की गलियाँ विश्व प्रसिद्ध हैं। कान्हा की इन गलियों को देखने के लिए देश विदेश से श्रद्धालु आते हैं, लेकिन संकरा होने की वजह से वहाँ लगातार हादसे होते हैं, जिन्हें देखते हुए इन प्राचीन गलियों का सौंदर्यीकरण कर पूरे शहर को स्मार्ट सिटी बनाने की योजना होगी। सरकार ने ये योजना तैयार की है। योजना के तहत नगर निगम ने प्रशासन की देखरेख में सड़कें बनाना शुरू कर दिया है। इसके अलावा पूरे शहर में सीसीटीवी कैमरे का जाल बिछाया गया है। जगह-जगह तीर्थयात्रियों के लिए फ्री वाईफाई की व्यवस्था भी की गई है।
मुख्यमंत्री योगी जी के द्वारा और माननीय हमारे यहाँ के विधायक श्रीकांत शर्मा जी के द्वारा जो भी जो कार्य कराया गया है, बहुत ही ऐतिहासिक कार्य कराया गया है, जिसको कि हमने, मैं, मेरी बत्तीस साल की उम्र हो गई है, मैंने कभी इससे पहले इतना काम होते हुए नहीं देखा कुंज गलियों में। नई सड़कें बनी है सारी, अभी नई सभी सीवर लाइनें डली हैं और लाइट की भी इतनी अच्छी व्यवस्था हो गई है। पहले लाइट क्या कहते हैं, कब आ रही है कब जा रही है कोई पता नहीं चलता था, अब लाइट जाती भी नहीं है और जाती भी है तो हमें पता होता है कि हाँ आने वाली है, हमें विश्वास है कि लाइट जाती है तो हमें लगता है कि हाँ एक दो मिनट में आने वाली होगी। तो हम किसी भी चीज़ से परेशान नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से हमें बहुत सारी मदद मिल रही है।
पाँच राज्य 690 सीट, एक बड़ी तस्वीर, जहाँ सब कुछ है दांव पर। क्या फिर दिखेगा मोदी का?